महिला की मौत के बाद परिजनों ने निजी होस्पिटल में किया हंगामा धौलपूर सहर के घंटा घर रोड एस्थिद भारत होस्पिटल पर रविवार को सुबह लापरवाही कारोप लगाती हुए महिला के परिजनों ने हंगामा कर दिया परिजनों का आरोपे के डिर्ड महापूर्व महिला के डिलेवरी में लिजी एस्पिताल द्वारा लापरवाही बढ़ती गई जिससे उसकी मौत हुई है अंगामे के सूशना मिलते ही कोतवाली थाना पुलिस मौके पर पहुँची वर्तक महिला रूपबती उम्र 24 वर्स पत्नी दीपु कुश्वाह निवासी पटपरा धौलपूर के पिता कप्तान सिंह निवासी साला थाना मनिया ने बताए कि डिर्ड महापूर्व उसकी बेटी की भारत हॉस्पिटल में डिलेवरी हुई थी डिलेवरी से पूर महिला पीली और बखार से पुरी थी जिसको लेकर कई डौक्टर ने उसकी बेटी की डिलेवरी करने से मना कर दिया था लेकिन भारत हॉस्पिटल के डॉक्टर ने बिना इंतिजार किये ही महिला की डिलिवरी कर दी जिसके बाद से ही महिला की हलत बगडने लगी परिजनों ने अस्पताल के बाहर हंगामा करती हुए बताये कि तब यह जादा बगणने पर निजी अस्पताल के डॉक्टर ने महिला को आगरा के एक अस्पताल में भरती कर इलाज भी कराया दो दिन पूर्व आगरा से चुट्टी मिलने के बाद घर पहुची महिला ने तम तोड़ दिया महिला की मौत के बाद परिजनों ने निजी अस्पताल को महिला की मौत के लिए जिम्मेदार ठेराते हुए हंगामा खड़ा कर दिया इसकी सूशना मिलते ही कोतवाली थाना पुलिस मौकी पर पहुची जिसने समझा भुजा कर मामले को सांथ करा है मेरा नाम कप्तान से है मामला मेरी बच्ची थी उसके बच्चा हुआ था एक डिर मीनी पहले आपरेशन से यहीं कर रहा था उसको पी रिया और इन्होंने 24 गंटे और डॉक्टर नों ने मना किया था तो यह दस दिन इलाज चलेगा तब तक इसका आपरेशन नहीं होगा और इन्होंने 24 गंटे उसका दवाई चला के आपरेशन कर दिया अपनी मर्जी से क्यां के रहने वालियों मैं साला कपना प्रेटा कम पर्टी कराया था यह कहतारी कि भाई रच्छा बंदन ते के अलम समकी बाद है उसी दिन दूसरे दिन आपरेशन कर दिया फिर उस बच्ची को सही दिए हुई फिर उन्होंने आज आजरा बत्ती करा दिया आजरा चलता बच्ची को कोई परक नहीं पड़ा बिलकुल अखी राय तक मुंतलाव लेगे उन्होंनों इला चला वो खतमी हो गई लेकन बच्ची को एक दिन रात बर और कल से उसको दोले पड़ते रहे हैं तो कहीं ले जाना ना लाना यहीं पर वी शुसरा ले आई है इन्होंने करा किसी डोक्तर ने अपना ही मेडिसन चला है अपनी दवाई चलाएए